Hello guys, welcome to my channel. My name is Sachin and I hope you all are fine. So dear boys and girls, video के थंबनेल देख के आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि हम लोग किस टॉपिक पे बात कर रहे होंगे। तो आज हम लोग काउंसलिंग के इंपॉर्टेंट DOCUMENTS, डेट, ये सब टॉपिक को कवर करेंगे। तो मेक श्योर आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। तो काउंसलिंग का डेट आप लोग का आ जाता है, उसके बाद आप लोग सोचते हो कि कौन सा DOCUMENTS हमको लेकर जाना है फिजिकल, फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो आप लोग को बहुत प्रॉब्लम फिर फेस करते हो, जल्दी जल्दी कोई भी DOCUMENTS, बहुत सारे बच्चे का क्या होता है ना, DOCUMENTS नहीं मिलता है। तो ये सब मैंने प्रीवियस ईयर में बहुत सारे बच्चों को देखा था। तो अभी आप लोग काउंसलिंग में टाइम है, तो ये जो भी मैं आप लोग को DOCUMENTS बोलूंगा वो DOCUMENTS आप लोग कलेक्ट करके रखना है, ठीक है, अच्छे से रखना है, ठीक है। तो मेक श्योर आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले हर एक बच्चे, हर एक कैंडिडेट के माइंड में यही डाउट चल रहा है कि भैया हम लोग काउंसलिंग का प्रोसेस कब से स्टार्ट होगा। मुझे भर भर के कमेंट्स आ रहे हैं कि काउंसलिंग का प्रोसेस कब से स्टार्ट होगा। मैंने प्रीवियस वीडियो भी एक बनाया था काउंसलिंग से रिलेटेड ही, तो इस, इस वीडियो में भी एक एक पॉइंट हम लोग कवर कर ही देते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे का कमेंट आ रहा था। तो आप लोगों का जो काउंसलिंग का प्रोसेस है ना, वो notification जो है, इंपॉर्टेंट notification जो होता है ना, इस मंथ के लास्ट वीक तक आप लोग को डेट जो है, इंपॉर्टेंट notification, फिर इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो आप लोग बोलते हैं, इंफॉर्मेशन जो आप लोग को जनरेट किया जाता है wbjee की तरफ से, वो सब कुछ आउट हो जाएगा ये लास्ट वीक में, ठीक है। और नेक्स्ट मंथ में फर्स्ट वीक से आप लोग का रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे का कंफ्यूजन होता है क्या रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस में DOCUMENTS लगता है? नहीं, उस समय आप लोग का DOCUMENTS नहीं लगेगा। वो समय बस आप लोग अपना मार्कशीट लिखना है, वो समय आप लोग स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, उसमें आप लोग को DOCUMENTS अपलोड नहीं करना, ठीक है। आप लोग को कब DOCUMENTS अपलोड करना, आप लोग को जब आप लोग फिजिकल वेरिफिकेशन में जब जाओगे तब वहां पर आप लोग को DOCUMENTS अपलोड करना होगा, ठीक है। आप लोग कोई भी इंस्टीट्यूट, अगर आप लोग का जिस इंस्टीट्यूट में आप लोग का नाम आता है, जो भी आप लोग का फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में आता है, तो उसमें आप लोग को जाना है और अपना DOCUMENTS वेरीफाई करवाना है, ठीक है। तो क्या क्या DOCUMENTS लगेंगे उसके रिगार्डिंग हम लोग अभी बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग का क्लास 10 का मार्कशीट लगेगा, एकदम अच्छे से रखना, क्लास 10 का मार्कशीट, क्लास 12 का मार्कशीट आप लोग को रखना होगा, और क्लास 10 और 12 का एडमिट कार्ड, ठीक है, ये आप लोग अच्छे से रखिएगा। WBJEE का रैंक कार्ड और आप लोग का एडमिट कार्ड, ठीक है, रैंक कार्ड और एडमिट कार्ड आप लोग अच्छे से रखिएगा। फिर अलॉटमेंट लेटर, जो भी आप लोग को, अ, को, अ, कॉलेज अलॉट हुआ है ना, उसका अलॉटमेंट लेटर आप लोग को लेकर जाना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग को jee mains का रिजल्ट अगर ये सभी आप लोग लेके जा सकते हो, नेसेसरी नहीं है, ठीक है, अगर है तो आप लोग लेके जा सकते हो jee mains का रिजल्ट और एडमिट कार्ड, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग का डोमिसाइल वेस्ट बंगाल है तो आप लोग डोमिसाइल सर्टिफिकेट जरूर लेके जाना। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट कैसे बनता है, ठीक है। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप लोग जरूर लेके जाइएगा अगर आप लोग वेस्ट बंगाल से हो। अगर आप लोग इनकम सर्टिफिकेट अगर आप लोग का है, अगर अप्लाई किया हो रजिस्ट्रेशन टाइम तो इनकम सर्टिफिकेट लेके जाइए। कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप लोग अप्लाई किया, सपोज एस टी एस सी या किसी भी कैटेगरी से अगर आप लोग फॉर्म फिलअप किए हो तो वो सर्टिफिकेट जरूर लेके जाना। अगर नहीं लेके जाओगे तो आप लोग का वहां पर सीट जो अलॉट होना कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो वेरिफिकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट, अगर आप नहीं बनाए हो ना तो एकदम अच्छे से बना लो ये सब, ठीक है।
फिजिकल चैलेंज सर्टिफिकेट मतलब पीडब्ल्यूडी अगर आप लोग ने भरा है पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट तो आप लोग को लेके जाना। और येस अपग्रेडेशन और फिर नो अपग्रेडेशन ये मैं आप लोग को बताऊंगा। ये इसका एक फॉर्म आता है जो आप लोग को वेबसाइट में मिल जाएगा, तो ये मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे ये सब किया जाता है, ठीक है। अभी मैं जस्ट आप लोग को बस एक इतना सारा DOCUMENTS का नाम बता रहा हूँ जो आप लोग को लेकर जाना है और कैसे लेकर जाना है, क्या क्या स्टेप रहेगा, मैं सब कुछ आप लोग ए से जेड सब कुछ आप लोग कवर किया जाएगा, ठीक है। सब कुछ बताया जाएगा, बस आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। हमारे एक्सपर्ट से भी आप लोग बात कर सकते हो, नंबर दिया गया है। और किसी भी कॉलेज में अगर आप लोग को DIRECT ADMISSION लेना है ना तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, ठीक है। और हमारे एक्सपर्ट से बात करो, किसी भी कॉलेज का इंक्वायरी करना है, किसी भी कॉलेज के बारे में जानना है तो हमारे एक्सपर्ट से बात करो, नंबर दिया गया है, डिस्प्ले में नंबर दिया गया है, ठीक है, आप लोग के लिए रखा गया नंबर, ठीक है। कोई भी कॉलेज का अगर आप DIRECT ADMISSION करवाना चाहते हो उसमें भी आप लोग जाकर DIRECT ADMISSION कर सकते हो, ठीक है। और मेक श्योर कि आप लोग किसी भी कॉलेज में ना आप लोग DIRECT ADMISSION ले सकते हो, किसी भी कॉलेज में आप लोग मैनेजमेंट के थ्रू भी एडमिशन ले सकते हो। कंप्यूटर साइंस का सीट बहुत कम है, तो अगर आप लोग इंक्वायरी करना है तो कर सकते हो, ठीक है। और ये सारे DOCUMENTS एकदम अच्छे से ध्यान से रखना, ठीक है। आप सभी को all the best, make sure आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। नेक्स्ट वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताया जाएगा कैसे काउंसलिंग किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग कोई मिस्टेक नहीं करना, सबसे पहले डेमो वीडियो देखना, उसके बाद ही काउंसलिंग करना, ठीक है। आप सभी को ऑल the best, अच्छे से प्रिपरेशन करो।